नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नए वीडियो पे। आज का वीडियो है Leaf Compost का ऊपर, जो मैं Leaf Compost घर पे बनाया था, तो आपको भी शेयर कर रहा हूँ ये वीडियो। Leaf Compost कैसा बनाया जाता है और बहुत ही इजी है, इजी वे है तो ये बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, आप भी सीख लीजिए और घर पे बनाइए, बेहद इजी और कोई भी चीज़ में भी बन जाता है। ये कैरी बैग में बन जाता है और कंटेनर में बन जाएगा। कोई भी कंटेनर जिसमें छेद हो या पॉट ऐसे आपका जो यूज़ नहीं हो रहा है, कोई टूटा पॉट है उसमें ले लीजिए आप, उसमें नीचे छेद ज़रूर रखिए। और Leaf Compost के लिए हम लोगों को सूखा पत्ता बहुत सारा, ढेर सारा सूखा पत्ता चाहिए। तो सूखा पत्ता से ही आपका compost बन जाएगा। एक दुक्का आपका अगर कच्चा पत्ता, मतलब जो पक्का सूखा नहीं हो वो भी आप चल जाएगा इसमें, वो भी डिकम्पोज हो जाएगा बहुत जल्द। तो सूखा पत्ता आप ले लीजिए और उसको डाल के आप नॉर्मल पानी दे के भी आप मॉइस्ट करके कोई भी कैरी बैग में भी रख सकते हैं। और वो दो तीन महीना में, तीन महीना में बन जाता है आपका, डिकम्पोज हो जाता है। और ये मैं पॉट पे बना रहा हूँ, तो इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा मिट्टी जो है मैं डाल रहा हूँ। मैं पहला भी मिट्टी थोड़ा सा डाला था तो ज़्यादा अच्छा होता है। मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है थोड़ा, तो वो अच्छा होता है Leaf Compost के लिए, तो आप थोड़ा सा डाल सकते हैं ऊपर पे। और उसका बाद मैं इसको अच्छा से पानी से भिजा भिगा दूँगा पूरा, मतलब इसको मॉइस्ट करने के लिए पानी पहला बार में अच्छा से डाल देना है आपको। और बीच बीच पे जैसे कि पंद्रह बीस दिन बाद आप इसको जब खोल के देखिएगा, तो अगर आपको मॉइस्ट ना लगे, सूखा लगे, तो आप फिर से पानी थोड़ा स्प्रे कर सकिएगा। उसका बाद जो है उसको हल्का ही पानी डालिएगा, सिर्फ मॉइस्ट करने के लिए। तो ये आप कोई भी शेड में रख सकते हैं, रख के इसको छोड़ दीजिएगा और तीन महीना बाद आपका compost ज़रूर पूरा हो जाएगा। हर दस दिन या बीस दिन बाद, दस दिन या बीस दिन बाद ही इसको ऊपर नीचे करिएगा ज़रूर, क्योंकि ये नीचे जो है तो सूख जाता है। देखिए ये इस कंटेनर में बन, बनाया था मैं, तो इसमें बहुत सारा छेद भी था। ये एकदम रेडी है। कोई भी टूल से आप आ, उसको हिला ज़रूर लीजिएगा, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका वो compost जो है सूखा है अगर, तो आप मॉइस्ट करिएगा उसको।
और ये मेरा compost पूरा बन चुका है, ये रेडी टू यूज़ है और बहुत ही फाइन क्वालिटी का compost बनाया हूँ। आप भी बनाइए दोस्तों, बहुत ही ईजी है घर पे बनाने के लिए compost. सिर्फ आपको पत्ता, सूखा पत्ता जो है वो आप ले आइए और उससे आप बनाइए ढेर सारा Leaf Compost. देखिए कितना अच्छे से ये बन चुका है Leaf Compost मेरा। ये तीन महीना में बन चुका है। गर्मी में Leaf Compost थोड़ा जल्दी बन जाता है और सर्दी में आप बनाइएगा तो थोड़ा समय लगता है। देखिए ये पूरा पत्ता जो है वो डिकम्पोज हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप भी ज़रूर Leaf Compost बनाइएगा। बहुत ही आसान है और घर पे आराम से बन जाएगा आपका Leaf Compost. तो दोस्तों आप अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, happy gardening. धन्यवाद।